चाय किसे नहीं पसंद होती या यू कहले कि चाय का दिवाना हर कोई है तो भी शायद गलत ना हो क्या सुबह और क्या शाम लोग जब चाहे तब चाय पीते हैं चाय पसंद करने को लेकर लोगों की अपनी वजहे है कुछ चाय पीने के बाद तरुताजा महसूस करते हैं तो कुछ इसे अपनी फिटनेज बरकरार रखने का तरीका भी बताते है लेकिन क्या आप जानते हैं कि चाय को किसी भी चीज के साथ लेना सही नहीं है इससे आपको कई परिशानिया भी हो सकती है इस कारण आपके शरीर पर बुरा असर भी पड़ सकता है तो आईए जानते हैं वो कौन-कौन सी चीजे है जिनके साथ चाय के सेवन करने से गंभीर समस्या हो सकती है यही नहीं इन चीजों के सेवन से क्या नुखसान होने वाला है आईए वो भी एक-एक करके जानते है सबसे पहले बात करते है ड्राइफ रूट्स की जानकारों की माने तो चाय के साथ कभी भी ड्राइफ रूट्स नहीं खाने चाहिए ऐसा इसलिए क्योंकि ड्राइफ रूट्स में आईरन होता है और दूट्स के साथ आईरन की मातरा लेने से सेहत पर बुरा असर पड़ सकता है इसलिए कभी भूल कर भी चाय या दूट्स के साथ ड्राइफ रूट्स का सेवन न करे वही चाय के साथ बेसन से बनी चीजे भी खाने से बचना चाहिए बेसन से बनी चीजों को भी चाय के साथ नहीं खाया जाना चाहिए इससे आपके पाचन शक्ती पर बुरा असर पड़ सकता है बहुत से लोग ऐसे होते है जो चाय के साथ बेसन के पकोड़ों को खाना बेहत पसंद करते है लेकिन यह फूड कॉम्बिनेशन जानलेवा तक सावित हो सकता है इससे आपका पाचनतंत्र कमजोर होने की आशंका बढ़ जाती है और पेट की समस्या होने का भी खत्रा रहता है वहीं चाय के साथ थंडी चीजों के सेवन से भी बचा जाना चाहिए यहीं नहीं अगर आप चाय के शौकीन है तो ऐसे मैं आपको चाय के साथ थंडी चीजों के सेवन से दूर ही रहना चाहिए ऐसा इसलिए क्योंकि एक साथ दो अलग-अलग तासीर की चीजों का सेवन करने से शरीर पर बुरा असर पढ़ सकता है इसलिए चाय के साथ कभी भी लसी, थंडा पानी और दही जैसी थंडी चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए एक बात हो अगर आप चाय के साथ थंडा पानी पीना चाहते हैं तो इसके लिए चाय पीने के बाद कम से कम 30 मिनट का इंतिजार करें फिर थंडा पानी पिए इस वीडियो में फिलाल के लिए बस इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे लोकमत हिंदी के साथ